दोस्तों, क्या आप UPSC CAPF assistant commandant की तैयारी कर रहे हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए कौन सी बुक बेस्ट रहेगी और एग्ज़ाम की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? आपके इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा आपको इस वीडियो में, तो देखते रहिए पूरा वीडियो। दोस्तों, आज की डेट में कोई भी एग्ज़ाम निकालना इतना आसान नहीं है जितना कि आप समझते हो। फिर भी अगर आप इस एग्ज़ाम को पहले अटेम्प्ट में क्वालिफाई करना चाहते हो कम मेहनत करके, क्योंकि आज की डेट में मेहनत करने पर भी एग्ज़ाम नहीं निकल रहे हैं due to lack of strategy, तो इस वीडियो को पूरा देखना, पहले अटेम्प्ट में एग्ज़ाम क्वालिफाई करोगे, ये मेरा चैलेंज है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Online Board में। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। दोस्तों, आज जो बुक्स मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सभी टीचर और इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर चुके सभी स्टूडेंट्स पढ़ने का सुझाव देते हैं। ये सभी बुक्स आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, जिससे कि दोनों टाइप के स्टूडेंट्स को कोई भी प्रॉब्लम ना हो बुक को पढ़ने में और साथ ही एग्ज़ाम को क्रैक करने में। और साथ ही दोस्तों, आज जो बुक्स मैं आपको बताने वाला हूं उन सभी बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से बुक्स को ऑनलाइन परचेज करके आप अपने घर पर ही बुक्स को मंगवा सकते हैं। दोस्तों, अगर जनरल नॉलेज की बात की जाए तो जनरल नॉलेज के दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है करंट अफेयर और दूसरा होता है स्टैटिक जीके। अगर करंट अफेयर की हम बात करें तो इसके लिए आपको डेली द हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ना है, जिससे कि करंट अफेयर से रिलेटेड आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएं। लेकिन करंट अफेयर का जो न्यूज़पेपर आता है वो इंग्लिश लैंग्वेज में आता है, पर जो स्टूडेंट्स हिंदी लैंग्वेज में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए Pratiyogita darpan बेस्ट है, जो कि एक मंथली मैगजीन है। Pratiyogita darpan आपको मासिक एवं वार्षिक हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में मिल जाएंगी। दोस्तों, अब अगर हम बात करें स्टैटिक जीके की, तो स्टैटिक जीके के लिए लूसेंट की सामान्य ज्ञान सबसे बेस्ट बुक है। ये बुक एक वेल नॉन बुक है। जनरल नॉलेज के लिए लूसेंट एक कैप्सूल की तरह काम करेगी, इससे बाहर आपका कुछ नहीं आने वाला है। ये बुक आपकी SSC, railway, bank, PO, army, air force और इसी तरह के सभी एग्जाम्स के लिए सबसे बेस्ट बुक मानी जाती है। ये बुक आपकी मार्केट में हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में उपलब्ध है और इन सभी बुक्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो वहां से उन्हें खरीद सकते हैं।
दोस्तों, प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत के लिए आपकी ल्यूसेंट सफिशिएंट बुक है, लेकिन अगर आधुनिक भारत की बात करें तो उसके लिए आपको स्पेक्ट्रम की एक बुक आती है, वो आपको लेनी पड़ेगी। इस बुक में आपको arrival of European and establishment of British rule in India to the day India won independence को एक सिस्टमेटिक तरीके से लिखा गया है। ये बुक आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में उपलब्ध है। दोस्तों, हिस्ट्री का पोर्शन तो आपका इन दोनों बुक से कवर हो जाएगा। अब अगर हम बात करें ज्योग्राफी की, तो ज्योग्राफी के लिए आपको अपनी एनसीईआरटी की बुक्स पढ़नी होगी। दोस्तों, ज्योग्राफी के लिए अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो उनका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो उन्हें वहां से खरीद सकते हैं। इसके साथ साथ आपको ऑक्सफोर्ड की एटलस की एक बुक लेनी होगी। ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में मिल जाएगी। दोस्तों, अब अगर हम बात करें इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स के लिए आपकी बारहवीं की एनसीईआरटी, उसके साथ साथ आपकी Shri Ram IAS academy की एक बुक आती है, वो आपके लिए सफिशिएंट रहेगी। दोस्तों, अब अगर हम बात करें पॉलिटी की, तो पॉलिटी के लिए आपकी लक्ष्मीकांत सर की बुक सबसे बेस्ट बुक रहेगी। ये बुक आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में उपलब्ध है। और दोस्तों, अब बचा आपका मिसलिनियस का पार्ट, तो मिसलिनियस का पार्ट आपका ल्यूसेंट से कवर हो जाएगा। दोस्तों, अब अगर हम बात करें साइंस की, तो साइंस के लिए आपकी ल्यूसेंट की बुक सबसे बेस्ट रहेगी। ये बुक आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में उपलब्ध है। दोस्तों, अब अगर हम बात करें मैथ्स की, यानी कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, तो उसके लिए आपकी अरिहंत की फास्ट ट्रैक ऑब्जेक्टिव अर्थमेटिक्स सबसे बेस्ट बुक मानी जाती है बाय राजेश वर्मा सर। इस बुक की खास बात यह है कि ये बुक आपकी मैथ्स को बेसिक टू एडवांस तक ले जाती है और ट्रिक्स इतनी दे रखी हैं जो कि बहुत ही प्रैक्टिकल है और आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आसानी से याद हो जाएंगी। ये बुक आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में उपलब्ध है। दोस्तों, अब अगर हम बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग के लिए आपकी आर एस अग्रवाल सर की verbal and non verbal reasoning सबसे बेस्ट बुक मानी जाती है। दोस्तों, इन सभी बुक्स के साथ साथ आपको एक बुक और लेनी है जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की अरिहंत की एक बुक आती है। 16 साल के क्वेश्चन पेपर 2004 से लेकर 2019 तक के सभी क्वेश्चन पेपर आपको इस बुक में विद डिटेल्ड सॉल्यूशन मिल जाएंगे। किसी भी एग्जाम के पैटर्न को समझने के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है कि हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को अच्छे से जांच लें। तो ये बुक आप लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये बुक आपकी मार्केट में हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में उपलब्ध है। साथ के साथ जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप चाहे तो उसे वहां से खरीद सकते हैं। दोस्तों, ये सभी बुक्स जो आज मैंने डिस्कस की है, इन सभी बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
अगर पहले से आपके पास ये सभी बुक्स हैं तो बहुत अच्छी बात है, प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आस पड़ोस में सस्ते दाम में आपको कहीं मिल रही है तो आप वहाँ से ले लीजिए, नहीं तो अमेजोन में ये सारी बुक्स अवेलेबल हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बहुत अच्छे खासे डिस्काउंट में चल रही है, आप चाहे तो वहाँ से उसे खरीद सकते हैं। दोस्तों आज जो बुक्स मैंने आपको बताई हैं ये सभी बुक्स इस एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर चुके सभी स्टूडेंट्स पढ़ने का सुझाव देते हैं। दोस्तों जानकारी के अभाव में कई बार हम गलत बुक्स का चयन कर लेते हैं, जिसका परिणाम हमें बाद में भुगतना पड़ता है। जब हम एग्ज़ाम्स में पेपर देने जाते हैं, हम देखते हैं कि जो हमने पढ़ा था उसमें से तो कुछ आया ही नहीं, जो हमने जो सिलेबस कवर किया था वो बुक्स जो हमने प्रेफर की थी वो आउट ऑफ सिलेबस थी। तो दोस्तों मैंने जो बुक्स आपको बताई हैं आप इन्हीं बुक्स से पढ़ाई करें और मैं आपको गारंटी देता हूं, विश्वास दिलाता हूं कि आपका इस एग्ज़ाम में 100% सिलेक्शन होगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.